हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सभी? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। देखिए दोस्तों, आज सोचा क्यों ना थोड़ा ओपन ओपन माहौल में घर आया हुआ हूँ, तबीयत भी थोड़ी ठीक है, दवाई पानी ली। तो देखो घर का तो माहौल ऐसा हो जाता है कि यार कि आप यहाँ आओगे ना तो आपको एक एनर्ज एनर्जेटिक फील करोगे खुद में, और जो बीमारी बीमारी है सब अपने आप ठीक हो जाती है। तो वही आपका एक सवाल आ रहा था काफ़ी दिन से कि, कि सर जो रिजल्ट है जो दिल्ली पुलिस का वो क्या 15 मार्च को ही आएगा, 15 मार्च को ही रिजल्ट आएगा?
देखिए दोस्तों
हाँ बिल्कुल भाई, देखिए <clears throat> अभी तक जो हमारे पास ऑफिशियल न्यूज़ है, ऑफिशियल है, वो यही है कि आपका जो रिजल्ट है वो 15 मार्च तक ही आएगा, मतलब 15 मार्च को आ जाएगा। अगर अगर कुछ ऐसा और होता तो हमें कोई ऑफिशियल अपडेट मिलती, कोई ऑफिशियल न्यूज़ मिलती। अभी तक ऐसी कोई ऑफिशियल न्यूज़ या कोई ऑफिशियल अपडेट है नहीं, तो हम इतना ही 99.9% यही है दोस्तों कि आपका जो रिजल्ट है वो 15 मार्च तक आएगा और 5 दिन बचे हैं आज से। काउंटडाउन शुरू हो चुका है, लोगों के दिलों की धड़कन बढ़ चुकी है, लोगों के सवाल बढ़ चुके हैं और सपने बहुत से लोगों के टूटने भी वाले हैं और बहुत से लोगों के सपने साकार भी होने वाले हैं। तो सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट 15 मार्च के लिए, और 15 मार्च को ही आपका रिजल्ट आएगा, क्योंकि और कोई ऐसी अपडेट नहीं आई है कि वह रिजल्ट और आगे खिसकाया जाएगा ना। तो खुश रहो, बी पॉजिटिव, बी एनर्जेटिक और हमेशा इसी हौसले के साथ पढ़ते रहो यार। पेपर आउट होंगे, होते हैं, होते आए हैं थोड़े बहुत, लेकिन इसका मतलब ये नहीं ना कि हमें पता है यार हम एक दिन मरना है, इसका मतलब ये तो नहीं ना कि हम जीना छोड़ दें। तो हमें थोड़ा बहुत होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं ना कि हम पढ़ना छोड़ दें। हम मेहनत करेंगे ज़रूर, हमारा सिलेक्शन होगा और बहुत सारी भर्तियाँ आ रखी है, आएंगी, फॉर्म भी है, तो हिम्मत लगा के लगे रहो, सपने ज़रूर साकार होंगे। सपने साकार करने के लिए पहले खुद को सकारात्मक रखना ज़रूरी है। और जो लोग बहुत अच्छे से करते हो आप, बहुत बहुत मैसेज पढ़ता हूँ, बहुत कमेंट देखता हूँ आपका, मैं रिप्लाई नहीं कर पाता सभी का यार, नहीं होता, टाइम नहीं मिलता इतना, काफ़ी ड्यूटी पड़ जाती है सब ये सब करके। लेकिन देखता हूँ काफ़ी लोग एनर्जेटिक हो आप, बहुत मेहनत करते हो, काफ़ी टाइम देते हो पढ़ने के लिए, तो ऐसे ही पॉजिटिव रहो, ऐसे ही मेहनत करते रहो, एक दिन आपके सपने ज़रूर साकार होंगे, आपके माँ बाप के सपने ज़रूर साकार होंगे। और आप तो युवा हो यार, देश के युवा की तब जब जब भी आंधी चली है ना तो सब साथ में ही उड़ते हैं मेरे भाई। तो लगे रहो, कोशिश करते रहो, ज़रूर आपकी एक दिन जीत होगी। अगर थक गए ना, थक गए तो फिर मामला थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो थकना नहीं है, जिस दिन रुक गए ज़िंदगी में रुकना नहीं है, जिस दिन रुक गए ये समझो कि ज़िंदगी बेकार है भाई।
रुकना नहीं है, लगे रहना है, एक दिन कामयाबी ज़रूर मिलेगी। ये हो सकता है आज ना मिले तो कल ज़रूर मिलेगी, कल ना मिली तो परसों मिलेगी, लेकिन मिलेगी ज़रूर। और ये भी ज़रूर होगा आपके साथ, आज आप एमटीएस की तैयारी कर रहे हो, धीरे धीरे कल पुलिस की करोगे, सिपाही की करोगे, फिर सीपीओ की करोगे, फिर यूपीएससी की करोगे, लेकिन आपका जो लेवल है ना वो दिन भर दिन दिन भर दिन आपका जो दिमाग का वो सोचन शक्ति है वो दिन भर दिन इंक्रीज होती जाती है, तो आपके सपने भी बड़े होते हैं और उसी के हिसाब से मेहनत करते हो और वो साकार भी होंगे अगर कंटिन्यू लगे रहे तो। ठीक है, कोई दिक्कत हो तो बताओ कमेंट करके, और बताओ कि कैसा लगा पीछे का बैकग्राउंड इमेज पेड़ पूरा। सोचा तो आज खुले माहौल में बनाता हूँ वीडियो और घर आया हुआ था, तो अब आप जिस प्रकार से प्यार दे रहे हो ऐसे देते रहो। और सैल्यूट है यार आप सबको, आप इतनी मेहनत करके, क्योंकि शायद हम भी बहुत परेशान होते हैं आपकी जगह होते तो, क्योंकि हमारा भी सही टाइम पे सिलेक्शन हो गया था और आप जिस प्रकार से, लेकिन घबराना नहीं है यार। घबराना क्यों है, मेहनत करनी है ना हमें, तो घबराना नहीं है, लगे रहो, ज़रूर आपको कामयाबी मिलेगी दोस्तों। ठीक है, अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।